बंगाल की खाड़ी के चक्रवात का असर, झारखंड में आज खूब बरसेंगे बदरा, इन जिलों में होगी झमाझम। Jharkhand Weather Update. रांची मौसम केंद्र के वैज्ञानिक ने बताया कि प्रदेश में साउथ वेस्ट मानसून फिलहाल पूरी तरह सक्रिय है। आज पूरे राज्य में अच्छी खासी बारिश की पूरी संभावना है। साथ ही बंगाल की खाड़ी में एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन। रांची, झारखंड की राजधानी रांची में बीते 24 घंटे में अच्छी खासी बारिश हुई। दिन भर छिटपुट बारिश होती रही। वहीं प्रदेश में सबसे अधिक तापमान गोड्डा में सैंतीस डिग्री व सबसे कम तापमान 24.1 डिग्री रांची में दर्ज किया गया है। सबसे अधिक वर्षा 106 मिलीमीटर पूर्वी सिंहभूम में दर्ज की गई। बुधवार के मौसम की बात करें तो आज पूरे राज्य में जबरदस्त बारिश होगी। रांची मौसम केंद्र के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि प्रदेश में साउथ वेस्ट मानसून फिलहाल पूरी तरह सक्रिय है। आज पूरे राज्य में अच्छी खासी बारिश की पूरी संभावना है। साथ ही बंगाल की खाड़ी में एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन बना हुआ है, जिसका असर राज्य में फिलहाल आने वाले तीन चार दिन तक देखने को मिलेगा। मौसम विभाग के अनुसार आज फिर पूरे राज्य में जोरदार बारिश देखी जाएगी। करीब 50 से 75 प्रतिशत तक बारिश की संभावना है। कुछ जिले हैं जहां हैवी बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है, जिसमें हजारीबाग, बोकारो, गिरिडीह, कोडरमा, दुमका, रांची, खूंटी, सरायकेला, खरसावां, पश्चिमी व पूर्वी सिंहभूमि, गुमला व लोहरदगा शामिल हैं। जिलों का संभावित तापमान। आज के संभावित तापमान की बात करें तो देवघर, दुमका, धनबाद, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहिबगंज में अधिकतम 33 व न्यूनतम 25 डिग्री, कोडरमा, चतरा, गढ़वा, लातेहार, पलामू में अधिकतम 32 डिग्री व न्यूनतम 26 डिग्री, बोकारो, रामगढ़, हजारीबाग, रांची, खूंटी, गुमला में अधिकतम 29 डिग्री व न्यूनतम 23 डिग्री और पश्चिमी व पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला में अधिकतम 31 डिग्री व न्यूनतम 26 डिग्री तापमान दर्ज किया जा सकता है। अगले 24 घंटों में प्रदेश के इन 22 जिलों में चक्रवात गरज चमक के साथ बरसेंगे बादल, मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट। जुलाई के अंत में आज बारिश पर थोड़ा ब्रेक लगा है और भोपाल समेत पूरे प्रदेश में बारिश हो रही है। हालांकि मौसम विभाग का अनुमान है कि 1 अगस्त से बारिश फिर तेज हो जाएगी। मौसम विभाग ने गुरुवार से अगले दो से तीन दिनों तक भोपाल के साथ सिवनी और बालाघाट जिलों में भारी बारिश की भविष्यवाणी की है। प्रदेश में मौसम का मिजाज। जून में भारी बारिश हुई। हालांकि जुलाई महीने में बारिश काफी तेज हुई थी। जुलाई में हुई बारिश ने जून की कमी को पूरा कर दिया है। जून जुलाई माह में कुल वर्षा से अधिक वर्षा दर्ज की गई है। उत्तरी क्षेत्र को छोड़कर पूरे राज्य में इस महीने संतोषजनक बारिश हुई है।
राज्य के बांधों में भी संतोषजनक जल भंडार जमा हो गया है। इन जिलों में भारी बारिश का अलर्ट। मौसम विभाग के अनुसार आज मंडला, उमरिया, दमोह, पन्ना, कटनी, डिंडोरी और बालाघाट जिलों में भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। वहीं हरदा, बैतूल, निवाड़ी, टीकमगढ़, छतरपुर, नर्मदापुरम, सतना, रीवा, सीधी, सिंगरौली, सिवनी, जबलपुर, मऊगंज, शहडोल और अनूपपुर में भारी बारिश की संभावना है। इसके साथ ही भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, उज्जैन समेत प्रदेश के अन्य जिलों में हल्की बारिश की संभावना जताई गई है। 31 जुलाई से मौसम में तेज हलचल की उम्मीद। आईएमडी भोपाल के वैज्ञानिक के अनुसार दक्षिण पूर्वी मध्य प्रदेश में चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र सक्रिय है। मानसून की द्रोणिका गुना, रायसेन और मंडला से बंगाल की खाड़ी की ओर बढ़ रही है। इसके अलावा दो अन्य मौसमी प्रणालियाँ भी सक्रिय हैं, जो मौजूदा बारिश में योगदान दे रही हैं। 31 जुलाई से मौसम में तेज हलचल की उम्मीद है। दक्षिण पश्चिम मानसून का आधा सीजन बीता, जानिए देश भर में क्या है बारिश की स्थिति। दक्षिण पश्चिम मानसून का आधा सीजन बीत चुका है। इस समय मानसून की स्थिति काफी अनिश्चित है। पूरे देश में बारिश का वितरण असमान रूप से हुआ है। चार मुख्य क्षेत्रों में बारिश का वितरण असमान रहा है। वहीं कम से कम 11 मौसम संबंधी उपविभाजनों मेटेरोलॉजिकल सबडिविजन्स में 30 प्रतिशत माइनस फोर्टी परसेंट तक बारिश की कमी दर्ज की गई है, जबकि केंद्रीय और प्रायद्वीपीय क्षेत्र में सामान्य से अधिक वर्षा हुई है। असमान बारिश का प्रभाव इस वर्ष के मानसून में स्थान और समय के आधार पर भारी अंतर देखा गया है। कुछ क्षेत्रों में बारिश की कमी होने से फसलों और जल संसाधनों पर प्रभाव पड़ सकता है, जबकि कुछ क्षेत्रों में सामान्य से अधिक बारिश होने के कारण बाढ़ जैसी स्थिति भी बन गई है। इस तरह बारिश का अनिश्चित और असमान वितरण मानसून की भविष्यवाणी, पूर्वानुमान और इसके प्रभावों के आकलन में चुनौतियाँ पेश करता है। कहीं ज्यादा, कहीं कम बारिश। उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ में बारिश की कमी रही है। सिक्किम और उप हिमालयी पश्चिम बंगाल को छोड़कर पूर्वोत्तर क्षेत्र में मानसूनी बारिश सामान्य से कम रही है। वहीं नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा में बारिश की कमी 32 प्रतिशत रही है, जबकि अरुणाचल प्रदेश में यह 18 प्रतिशत नीचे है। गौरतलब है, जून में उत्तर और पूर्वी हिस्सों में सूखे की स्थिति और जुलाई महीने में महाराष्ट्र व गुजरात में बाढ़ की स्थिति से मानसून का वितरण असंतुलित हो गया है। कई फसलों को नुकसान। बारिश के इस असमान वितरण और कमी ने देश के धान उत्पादक क्षेत्रों, किसानों और सरकार दोनों को तनाव में डाल दिया है। वहीं जुलाई में हुई अत्यधिक बारिश ने दक्षिण में कॉफी की फसल की संभावनाओं को नुकसान पहुंचाया है। वहीं उत्तर में चाय उगाने वाले क्षेत्रों में प्रतिकूल मौसम की स्थिति ने चाय क्षेत्र को बुरी तरह प्रभावित किया है। इस असामान्य मौसम और असमान बारिश के कारण कृषि क्षेत्र में कई चुनौतियाँ उत्पन्न हो रही हैं। जून की कमी जुलाई में पूरी। जून में मानसून मौसम प्रणालियों की कमी और जुलाई में इन प्रणालियों की असामान्य दिशा के कारण उत्तर और मध्य भारत के मैदानी इलाकों में बारिश का वितरण असंतुलित हो गया है।
निम्न दबाव और चक्रवाती परिसंचरण की एक श्रृंखला महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और गुजरात के मानसूनी वर्षा आधारित क्षेत्र में चली गई है। परिणामस्वरूप इन क्षेत्रों को पिछले सालों की तरह निरंतर सूखे के डर से राहत मिली है। देश में सामान्य से अधिक बारिश। जुलाई में देश भर में लगभग 10 प्रतिशत अधिक बारिश हुई, जिससे जून में 11 प्रतिशत वर्षा की कमी की भरपाई हो गई। गौरतलब है, मानसून सीजन के आधे रास्ते में मौसमी बारिश ब्रेक इवन बिंदु के बहुत करीब है। पूरे भारत में सामान्य वर्षा 446 मिलीमीटर के मुकाबले चार सौ चौवन मिलीमीटर हुई है, जो औसत से 8 मिलीमीटर अधिक है। इस प्रकार मानसून की स्थिति अब अधिक संतुलित है। अब तक की बारिश सामान्य से थोड़ा अधिक है, जिससे किसानों और मौसम विशेषज्ञों को राहत मिली है। मानसून पर समुद्री स्थितियों का प्रभाव। भारतीय मानसून काफी हद तक सुदूर प्रशांत महासागर और नजदीकी हिंद महासागर की स्थितियों से नियंत्रित होता है। इस साल की शुरुआत में अपेक्षित ला नीना लनीना की स्थिति, जो मानसून के दौरान होने की उम्मीद थी, अब देरी से आने की संभावना है। पूर्व में देखे गए ईएनएसओ न्यूट्रलिटी ईएनएसओ स्थिरता कुछ महीनों तक चलती है। इसलिए कमजोर ला नीना सितंबर के अंत या अक्टूबर में आ सकती है। हालांकि इसके आने पर भी इसके प्रभाव को महसूस करने में समय लग सकता है। मानसून के समर्थन में कमी। हिंद महासागर डिपोल आईओडी ने भी मानसून के दौरान सकारात्मक होने की पूर्व भविष्यवाणी को भी नकार दिया है। आईओडी सूचकांक की विसंगति लगातार नकारात्मक बनी हुई है, हालांकि यह न्यूट्रल थ्रेशोल्ड सीमा के भीतर है। किसी भी स्थिति में साल के इस समय में मॉडल की सटीकता भी कुछ सप्ताहों के बाद कम होती है। यह माना जा सकता है कि दोनों समुद्री पैरामीटर ला नीना और आईओडी मानसून सीजन के दूसरे हिस्से में दक्षिण पश्चिम मानसून को किसी भी तरह का पूरा समर्थन नहीं दे सकते हैं। इसके बावजूद पृथ्वी ग्रह की सबसे बड़ी वैश्विक प्रणाली दक्षिण पश्चिम मानसून में सभी बाधाओं के बावजूद एक संतोषजनक सामान्य मौसम को आगे बढ़ाने के लिए पर्याप्त आंतरिक ऊर्जा है। राजस्थान में मानसून मेहरबान, आज इकतीस जिलों में बारिश का अलर्ट, यहां होगी भारी बारिश। मौसम विभाग की माने तो आने वाले पाँच दिनों तक राजस्थान में मानसून मेहरबान रहेगा। इसके अलावा रविवार को भी तीन जिलों को छोड़कर बाकी जिलों में बारिश होने की संभावना है। जयपुर, मानसून के मेघ एक बार फिर से जयपुर सहित पूरे प्रदेश में सक्रिय हैं। आज प्रदेश के इकतीस जिलों में बारिश की संभावना है। मौसम विभाग ने कुछ जिलों में भारी बारिश को लेकर येलो और ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग की माने तो आने वाले पाँच दिनों तक राजस्थान में मानसून मेहरबान रहेगा। अगले 24 घंटों में प्रदेश के इन 22 जिलों में चक्रवात गरज चमक के साथ बरसेंगे बादल, मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट। जुलाई के चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, अलवर, अजमेर, सिरोही और झालावाड़ में अच्छी बारिश हुई। बारान के छीपाबड़ौद में अड़तीस एमएम, किशनगंज में सत्रह, शाहाबाद में सत्रह, छबड़ा में सोलह, अटरू में आठ, अंता में छह, जयपुर जिला कलेक्टरेट पर शाम पाँच बजे तक दो।